हेलो बच्चों, let's read this question. The question says an impairment affecting synthesis and release of ADH results in diminished ability of the kidney to conserve water, leading to water loss and dehydration. This condition is known as. So यहाँ पे क्या बोला गया है, एडीएच का जो सिक्रीशन है वो क्या हो गया है, कम है, इस वजह से kidney अपना प्रॉपर फंक्शन नहीं कर पा रही है। किडनीज जो हैं ये अपना प्रॉपर फंक्शन नहीं कर पा रही हैं और उस वजह से क्या हो रहा है, हमारे बॉडी से वाटर का लॉस हो रहा है, लॉस ऑफ वाटर हो रहा है, प्लस dehydration हो रहा है। तो उस टाइम पे क्या होता है, प्यास ज़्यादा लगती है, dehydration हो, अगर पानी का लॉस ज़्यादा हो रहा है हमारी बॉडी से तो प्यास ज़्यादा लगती है, ठीक है। उस कंडीशन को हम बोलते हैं डायबिटीज़ इंसिपिडस, इंसिपिडस, ठीक है, डायबिटीज़ इंसिपिडस कहा जाता है। तो सी ऑप्शन हमारा करेक्ट जा रहा है। डायबिटीज़ मेलाइटस हम किसको कहते हैं, जब ब्लड के अंदर ग्लूकोज का लेवल हमारे बढ़ा ही रहता है, ठीक है, बढ़ा ही रह रहा है, तो हम उसको क्या बोलेंगे, डायबिटीज़ मेलाइटस। इसका बहुत इंपॉर्टेंट साइन होता है कि यूरिन के अंदर भी ग्लूकोज हमें देखने को मिलता है, हमें यूरिन के अंदर कीटोन बॉडीज देखने को मिलता है, तो उस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, डायबिटीज़ मेलाइटस। और इसके अंदर पेशेंट को इंसुलिन थेरेपी देके ट्रीट किया जाता है, ठीक है, तो ये इनकरेक्ट हो जाएगा। ग्रेव्स डिजीज हम किसको कहते हैं, जब बेसिकली हाइपर सिक्रीशन हो रहा है थायराइड हार्मोन्स का, ठीक है, तो उस कंडीशन में बीएमआर बढ़ जाता है, वेट लॉस होने लगता है, ऐसे लगता है कि आइज का प्रोट्रूजन हो रहा है, ठीक है, तो इसको ग्रेव्स डिजीज या फिर एक्सोप्थैल्मिक गॉइटर कहा जाता है। सो ये भी इनकरेक्ट हो जाएगा। एडिसन्स डिजीज हम किसको कहते हैं, जब एड्रिनल कॉर्टेक्स से हार्मोन्स का प्रॉपर सिक्रेशन नहीं हो रहा है, अंडर प्रोडक्शन हो रहा है एड्रिनल कॉर्टेक्स के हार्मोन्स का, जिसकी वजह से कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म ऑल्टर हो रहा है, हमारा पेशेंट के अंदर वीकनेस आ रही है, फटीग हो रहा है, तो उसको हम एडिसन्स डिजीज कहते हैं। Addison's disease is related to adrenal cortex hormones, ठीक है, तो ये भी क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा, हमारा करेक्ट ऑप्शन चला जाएगा ऑप्शन सी। इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आपको इलेवेंथ की न्यू एनसीईआरटी में पेज नंबर 242 पे मिलेगी। आई होप कि आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गया है।